टुन्टुनी अपने पिता के साथ एक जंगल में रहती थी उसकी मा को गुजरे हुए दो साल हो चुके थे एक दिन टुन्टुनी की पिता बिमार पड़ गए बिमारी की हालत में वो सोचने लगा इतनी ज्यादा तबेत खराब है अगर मुझे कुछ हो गया तो टुन्टुनी की देखभाल कौन करेगा मैं आज ही अपने मालिक को बुलाओंगा कि वो मेरी बेटी को गोद ले ले और उसकी अच्छी तरह से देखभाल करें आखिर मैंने अपने मालिक की इतनी सेवा जो की है मालिक मेरी बातों को नहीं टालेंगे दो दिन से बिमारी के कारण टुन्टुनी का पितर टुन्नू काम पर नहीं जा रहा था तब उसका मालिक कहता है अरे टुन्नू क्या हुआ भाई तुमें तुम दो दिनों से काम पर नहीं आ रहे हो इसलिए मैं तुमें आज देखने के लिए आया हूँ सेड जी अच्छा किया जो आप आ गए मैं आज ही आपको याद कर रहा था ऐसा लगता है अब मैं नहीं बचूँगा सेड जी ये मेरी बेटी है टुन्टुनी मैं चाहता था आप इसकी देख भाल करें ठीक है टुन्टुनू मैं अपनी पत्नी से पूछ कर तुम्हें बताऊंगा घर जाकर कड़कनात अपनी पत्नी सुंदरी कवी को ये बात बताता है अरे कड़कनात क्या बात करते हो जी हमारा तो खुदी एक बेटा है कालू और मैं वरकर की बेटी को क्यों गोद लूँ उपर से उसके पढ़ाई का खर्चा फिर उसकी शादी की चिंता मुझे तो ये ठीक नहीं लग रहा है अरे सुंदरी कोई तुम जरा दिमाग से सोचो वो पक्षी जो कुछ ही दिन का महमान है मैं इतना पागल थोड़ी ना हूँ कि मैं एक मजदूर की बेटी को गोद लेकर अपनी बेटी बना लूँ मैंने तो सोचा कि तुम्हें एक मुफ्त के नौकरानी मिल जाएगी ये तो बिल्कुल पती की बात कही है आपने अब कड़कना तुन्टुनी को लेने जाता है अपने पिता से अलग होते समय तुन्टुनी फूट फूट कर रोती है बाबा मुझे अपने से अलग मत करो, मैं आपसे अलग होकर कैसे रहूंगी, बाबा मैं आपको छोड़कर कही नहीं जाओंगी जा मेरी बच्ची, इस इमें तेरी भलाई है करतना तून-टूनी को घर लाता है, घर आकर करतना तपने काम में बिजी हो जाता है और सुन्दरी कववी तुन्टुनी से मीठी मीठी बाते करने लगती है तुन्टुनी तु कुछ खाएगी? नहीं मा, मुझे भूक नहीं है अरे सुन्टुनी, मैं तेरी कोई मा नहीं हूँ तू मुझे मेम साब कहा कर, चलब जा जाकर रसुई में सोजा अगली सुन्दरी कववी तुन्टुनी के पास जाती है ए तुन्टुनी, चलब उठ, हमारे यहां इतनी देर तक कोई नहीं सोता मैं साब, रात में मुझे नींद नहीं आई, वो मुझे अकेले सोने की आदत नहीं है तुझे तो अब सोना पड़ेगा, तु अकेले सोने की आदत डाल ले चलब जट पर उठकर मेरे साथ काम में हाथ बटा तुन्टुनी सुन्दरी के साथ काम में हाथ बटाने लगती है शाम को कड़कना जब ओफिस से आता है तुन्टुनी मेरे लिए ठंडा पानी लेकर आओ अभी लाती हूँ सहाब, ये लीजी सहाब कैसा पानी है, मैंने तुम्हे ठंडा पानी लाने को कहा था और तुन्हे नलका पानी लाकर मुझे दे दिया सारा मूड खराब कर दिया ये कहकर कड़कना तुन्टुनी को एक थपड लगा देता है धीरे धीरे समय गुजरने लगता है एक दिन कड़कना तो कार खाने में खबर मिलती है कि तुन्टुनी के पिता की मौत हो गई कड़कना ये पार तुन्टुनी को नहीं बताता अब कड़क नात और उसकी पत्मी सुंद्री कववी तुन्टुनी पर पहले सी भी ज्यादा अत्यचार करने लगते हैं एक रात जब तुन्टुनी सोई हुई थी तब उसकी सपनी में उसकी पिता आते हैं और उससे मिलने की इच्छा जाहिर करते हैं बेटा, मैं तुमसे मिलना चाता हूँ, काफी दिन तुझे देखे हुए हो गए। तुन्टुनी सपनी में अपने पिता को देख कर बेचेन हो जाती है, अब तुन्टुनी सुन्दरी कवी के पास जाती है, उस समय कड़कनात और सुन्दरी कवी सो रही थे, तुन्टुनी दर्वाजा खट खटाने लगती है मैम साब, मैम साब जल्दी दर्वाजा खोलिए, मुझे अपने बाबा से मिलने जाना है, मेरे बाबा मुझे बुला रही है, मैं अपने बाबा की पास अभी इसी वक जाऊंगी अरे टुन्टुनी, इतनी रात हो गई है, तुम हम लोगों को परिशान क्यों कर रही हो, कौन सी आफ़त आ गई? मैम साब, अब मैं यहाँ एक पल नहीं रहूंगी, मेरे बाबा मुझे बुला रही है, मैं अपने बाबा की पास अभी जाऊंगी चुप हो जा कमबखर सारी नीन खराब कर दी, कल सुबह बात करेंगे, चल अब भाग यहाँ से टुन्टुनी रोती रह जाती है, लेकिन कड़कनात और सुन्द्री कववी पर उस बच्ची की रोने को कोई असर नहीं होता ये सब कालु कवव देख रहा होता है, और कालु को टुन्टुनी पर दया आती है, लेकिन कालु कवव कुछ कर नहीं पाता एक दिन संद्री कववी टुन्टुनी को बेवजा पीट रही होती है तबी कालू कवव वहां आता है और टुन्टुनी को बचा लेता है मा आपने जरा से भी दया नहीं है कोई इस तरह किसी को मारता है क्या अब टुन्टुनी यहां नहीं रहेगी मैं कल ही इसे इसके बाबा के यहां छोड़ कराता हूँ अगले दिन कालू कववा टुन्टुनी को उसके बाबा से मिलाने ले जाता है वहाँ जाकर टुन्टुनी को पता चलता है कि उसके बाबा इस दुनिया में नहीं रहे ये सुनकर टुन्टुनी बहुत रोती है तबी कालु कववा टुन्टुनी से कहता है टुन्टुनी अब तो तुम्हारे बाबा भी चल बसे और मेरे घर तुम ठीक से रहने नहीं पाऊगी, मेरी मा तुमको चैन से रहने नहीं देगी, तुम अब अकेली हो, तुम बुरा ना मानो तो मुझसे शादी करोगी टुन्टुनी को कालुकवई की बासन कर अच्छा लगता है, और टुन्टुनी इसको शादी के लिए हां कर देती है, फिर वो दोने एक साथ खुशी-खुशी रहते हैं सुंदरवन जंगल में टुन्टुनी चुडिया अपनी मा टुनी चुडिया के साथ रहती थी, टुन्टुनी चुडिया को बच्पन से ही सिलाई करने को बहुत शौक था, जब भी उसे समय मिलता, वो अपनी मा की सिलाई मशीन निकाल कर उस पे सिलाई करने लगती मा ये देखो ना मैंने कितनी अच्छी फ्रॉग सेली है अरे वा बिटिया तूने तो बहुत अच्छी सिलाई की है लेकिन बेटा तू अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान दे मैं तुझे एक बड़ी अफसर बनाना चाहती हूँ तेरी परिक्षा होने वाली है और तू सिलाई करने में लगी रहती है मा मुझे सिलाई करना अच्छा लगता है मैं पढ़ाई की साथ सा सिलाई करना भी सीखूंगी मैं कुछ नहीं जानती आप मेरा दाखिला किसी सिलाई सेंटर में करवा दो अब तून्टूनी पढ़ाई की साथ सिलाई भी मन लगा कर सीखने लगती है कुछी दिनों में तून्टूनी की स्कूल की पढ़ाई हो जाती है एक दिन तूनी की सहीली बबली कबूतरी उसके घर आती है अरे तूनी ओ तूनी कहा है जल्दिया तब टुन्टुनी चुडिया कहती है आंटी वो मा घर पर नहीं है पडोस में गई है आप बैठिये मैं उन्हें अभी बुला कर लाती हूँ तुम टुन्टुनी हो ना इतनी बड़ी हो गई है जब मैंने तुझे देखा था उस समय तू बहुत चोटी थी पहचाना मुझे मैं तेरी बबली आंटी हूँ तुन्टुनी तू जाकर अपनी मा को बुलाला तुन्टुनी चुडिया पडोस में अपनी मा को बुलाने के लिए चली जाती है थोड़ी दिर पार तुन्टुनी चुडिया अपनी मा को लेकर घर आती है अरे बबली कबूतरी तू कब आई? टुन्टुनी तू जा जाकर चाय बनाला फिर टूनी चड़िया बबली कबूतरी से बाते करने लगती है बबली कबूतरी टूनी से कहती है टूनी तेरी बेटी बहुत प्यारी है मैं इसे अपने घर की बहु बनाना चाहती हूँ मेरा बेटा बंटीग वकील है और उसके लिए मुझे तेरी बेटी जैसी ही एक संसकारी बहु चाहिए थी तेरी बेटी मुझे बहुत पसंद है तुझे इस रिष्टे से कोई अतरास तो नहीं है ना नहीं नहीं वबली कबूतरी ये तुम कैसी बाते कर रही हो मुझे इस रिष्टे से कोई अतरास नहीं है मैं लाग कोशिश करके भी इतना अच्छा रिष्टा धून नहीं पाती जल्दी तुन्टुनी चुडिया और बंटी कबूतर की शादी हो जाती है शादी की कुछी दिन में टुन्टुनी चुडिया एक बच्चे की मा बन जाती है ससराल में सभी लोग उससे खुश थे एक दिन बंटी कबूतर टुन्टुनी चुडिया से कहता है टुन्टुनी आज आफिस में कुछ ज्यादा ही काम है मैं रात को देर से घर लोटूँगा तो मेरा इंतजार मत करना इतना कहकर बंटी कबूतर वहां से चला जाता है लेकिन थोड़ी दे बाद कालू कववा तेजी से उड़ता हो उसके घर आता है कैसे हो गया टुंटुनी बेंग जब बंटी कबूतर अपने ओफिस जा रहा था तब एक बाद ने उस पर हमला कर दिया जिसमें उसकी मौत हो गई इतना सुनते ही टुंटुनी चिरिया रोने लगती है माजी ये सिब क्या हो गया माजी बंटी कबूतर के बिना भी घर कैसे चलेगा टुंटुनी तो हिम्मत मत हार बेटा ओपर वाले की मर्जी के आगे किसी की नहीं चलती इस तरह कुछ दिन गुजर जाते हैं टुंटुनी चड़िया अपना दुख भुला कर सिलाई का काम करना शुरू कर देती है आसपडोस के पक्षी उसके पास अपने कपड़े सिलवाने के लिए आने लगते हैं एक दिन हरी काकी उससे कहती है टुंटुनी तू तो इतनी अच्छी दर्जी है इसके बारे में तो मुझे पता ही नहीं था कम पैसो में बहुत अच्छे कपड़े सिल देती है तू ऐसा कर अपना एक बुटिक खोल ले हाँ काकी आपको सुझा बहुत अच्छा है मैं जल्दी ही अपना बुटिक खोलूंगी लेकिन इसके लिए पहली मैं माजी से इजाज़त लूंगी हरी काकी की जाने के बाद तुन्टुनी चड़िया अपनी सास से बुटिक खोलने की इजाज़त मांगती है माजी क्यों ना मैं अपना एक बुटिक खोल लूं इससे अच्छी कमाई हो जाएगी ठीक है तुन्टुनी तुझे जो अच्छा लगे वो कर तो अपने बुटिक का अच्छे से काम कर मैं तेरे बच्चे को संभाल लूंगी जल्दी टुन्टुनी चड़िया अपना बुटिक खोल लेती है अब उसकी कमाई पहले से दुगनी हो गई थी इस तरह टुन्टुनी चड़िया खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगती है सुंदर्वन जंगल में कालू कववा अपनी बीवी टुन्टुनी और अपनी मा टुनी के साथ रहता था टुन्टुनी और कालू कववा टुनी के साथ बिलकुल अच्छा बरताव नहीं करते थे एक दिन कालो कववा काम के लिए निकल जाता है टूनी को बहुत भूख लगती है वो टुन्टुनी को अवास लगा कर बोलती है टुन्टुनी बेटा कुछ खाने को बना दो बहुत भूख लग रही है दुपैर भी हो गई है मुझे दवाई लेनी है खाने को भी मैं ही बना कर दूँगी आपके हाथ पर क्या काम नहीं करते दिन भर परिशान कर देती हो कुछ तो काम कर लिया करो बेटा मुझसे काम नहीं होता वरना मैं तुम्हें परिशान नहीं करती मैं खुद ही सब कर लेती हाँ हाँ खाना खानी को बोल दो बस तो भर भर कर खालोगी और थोड़े से काम का बोल दो तो हाथ पें नहीं चलते इनके इतना पोल कर टुन टुनी अपनी कमरे में चली जाती है तूनी चुडिय भूकी ही रोते रोते अपनी कमरे में जाकर सो जाती है शाम को कालू कववा नौकरी से आकर अपनी कमरे में जाकर सो जाता है तूनी चुडिय भूकी प्यासे ही सोई रहती है उसे कोई पूछने नहीं आता दूसरे दिन तूनी की तब्यत खराब हो जाती है तूनी कालू कोई के पास जाती है और बोलती है बेटा कालू मेरी तब्यत आज कुछ ठीक नहीं है और मेरी शुगर की दवाई भी खतम हो गई है जरा बजार जाकर ला दो अरे मा तूम्हें पता है ना खर्चे कितने बढ़ गए हैं मैं परिशान हो गया हूँ इन रोज रोज के खर्चों से खैर आपकी दवाई ला कर दे दूँगा और सुनो मा टून्टूनी को परिशान मत करना वो बेचारी ठक जाती है पूरे दिन घर का काम करते करते पर बेट को घर लोटता है तो टून्टूनी टीवी पर सीरियल देख रही थी और मा टूनी एक कौने पर चुपचा बैठी कालू बेटे का रस्ता देख रही होती है कालू को वह जैसे ही अंदर आता है फिर टूनी उसके लिए पानी लेकर आती है और बोलती है ले बेटा पानी पी ठक गया होगा ना हाँ हाँ पीलो कालूची पीलो तुम्हारी मा को ही तुम्हारी फिकर है बस मैं तो कभी तुम्हारे बारे में सोचती ही नहीं हूँ ऐसा नहीं है बहू तुम टीवी देख रही थी इसलिए मैंने पानी दे दिया आखिर मेरा बेटा है अरे सब समझती हू घर में फूट पढ़वाना चाती हो ऐसा कुछ नहीं है बहू बेटा तू समझा बहू को ये क्या कुछ बोल रही है क्या समझाओं है क्या समझाओं सही तो बोल रही है कोई काम होता नहीं तुमसे और मुझे देखकर सब काम खुद करने लग जाती हो मुझे तो समझ नहीं आता कि कैसे जहलूँगा मैं तुम्हें मा मैं तो कहती हूँ इनको ना किसी विर्दाश्रम में छोड़ाओ जानकारकी इस बुढियाने हाँ सुबाही किसी विर्दाश्रम में ले जाता हूँ बेटा मैं कहीं नहीं जाना चाती मुझे अपने से दूर मत कर मैं मर जाऊंगी तुमें जाना ही पड़ेगा मा तुम इस घर में रहने लायक नहीं हो तुमें इज़त की रोटी हजम नहीं होती मा और ना तुम हमें ठीक से रोटी खाने देती हो अब हम ही इस घर को छोड़ देंगे बस यहीं चाती हो ना कालू कवई की बाते सुनकर टूनी रोते रोते बोलती है नहीं बेटा तु ऐसा मत बोल मैं ही चली जाऊंगी सुबह होते ही कालू कवई अपनी बूरी मा को वृदाश्रम छोड़ाता है थोड़ा समी बीच जाता है एक दिन कालू कवई और टून टूनी लंच के लिए अपने दोस मिठू तोता को अपने घर बुलाते है मिठू कालू से बोलता है अरे यार कितने सालों बाद मिले हैं अपन आज हाँ यार बहुत टाइम हो गया आज तो भाबी जी के हाथ का खाना खाने को मिलेगा पर भाबी एक बाद बोलूँगा आउंटी जैसी दाल की खिच्डी कोई नहीं बना सकता वो तो पूरे जंगल की बैस्ट कुक है क्यों है ना कालू को है हाँ यार वैसे यार आउंटी है कहां तिखाई नहीं दे रही है हाँ सही बूल रहा है पर जिसे तु नॉर्मल शुगर की दवाईया समझ कर मंगवाता था ना वो तेरी मा का तुझे दिया गया ऐसा कर्ज है जो तू कभी नहीं चुका सकता कालू तू कभी आउंटी के मन को समझ ही नहीं पाया उनके मन में सिर्फ तेरे लिए प्यार था और ये तेरी जिन्दगी जो है न ये उसी दिन खत्म हो जाती जब तू 9 साल पहले हॉस्पिटल में एडमिट हुआ था जिस माने तुझे ये बोला था ना हॉस्पिटल में बीटा परेशान मत हो नॉर्मल पत्री का उपरेशन है उस माने अपनी जान की परवाना करते हुए तुझे एक किड्नी दी थी वो चाती तो उस वक्त अपनी फिक्र करके तो जैसी ओलाद को मरने देती पर उन्होंने तुझे बचाया और थू है तुझ पर कालू कैसे बेटी है आप जो अपनी मा को इतनी तकलीफ में भी यहाँ छोड़ गए वो आपको इतना याद कर रही है और आप अपने ही जीवन में मस्त है आप जैसे लोगों को अपनी मा का जरा भी खयाल नहीं होता डॉक्टर आप उन्हें ऐसे मत डाटिये उनकी कोई गलती नहीं है वो तो मैं ही बार बार बिमार पढ़ती रहती हूं देखा कितनी अच्छी मा है तुम्हारी गलतीयों को भी अपनी गलती बता रही है तुम धन्य हो जो तुम्हारे पास मा है इस दुनिया में ऐसे भी पक्षी हैं जिनके पास मा का साया तक नहीं होता डॉक्टर की बाते सुनकर कालू अपनी मा टूनी को रोते रोते गले लगाता है और बोलता है मा मुझे माफ कर दे मा मैं तेरे कर्जों को कैसे उतारूं मा मैंने तुसे बहुत बुरा बरताफ किया मा मा जी मैंने भी बहुत बुरी तरह से आपको परिशान किया मुझे माफ कर दीजी मा जी अरे मेरे बच्चो मा कभी अपने बच्चो से नाराज होती है मैं तो बस हमेशा तुम्हें खुश देखना चाती हूँ और फिर तीनों खुशी खुशी घर आ जाते हैं